नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम कुछ उदाहरण करेंगे। तो शुरू करते हैं पहला उदाहरण। ये कहता है एक गुणा दो प्लस दो गुणा तीन प्लस तीन गुणा चार प्लस चार गुणा पाँच प्लस इसी तरीके से ये अनंत तक चलेगा, यानी कि ये एक अपरिमित श्रेणी है। तो इस श्रेणी के n पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो देखिए, तो हमें यहाँ पर ज्ञात करना है एक गुणा दो प्लस दो गुणा तीन प्लस तीन गुणा चार प्लस, अब देखिए ये इस श्रेणी का पहला पद है, ये इस श्रेणी का दूसरा पद है, ये इस श्रेणी का तीसरा पद है और हमें यहाँ पर n पदों का योग करना है, यानी कि हमें यहाँ पर a n जो इसका nवां पद होगा यहाँ तक ऐड करना है। अब हमें ये पता ही नहीं है कि nवां पद यहाँ पर क्या है, तो हम यहाँ पर बाकी पदों को देखेंगे कि उनमें हो क्या रहा है। यदि आप देखेंगे पहले पद को तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा गया है एक, उसके बाद आप देखिए दूसरे पद को तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा गया है दो, इसी तरीके से तीसरे पद में सबसे पहले तीन लिखा गया है। तो एक दो तीन, आगे यहाँ पर क्या होगा, ये देखिए चार गुणा पांच, यानी कि यहाँ पर इस पद में पहले चार को लिखा गया है और ये क्या है, प्राकृत संख्याएं हैं, है ना। तो ए एन को हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि एन। अब इसके बाद आप ये देखिए कि पहले पद में एक के अलावा और क्या लिखा गया है, दो लिखा गया है। अब हम देखेंगे कि एक और दो में क्या संबंध हो सकता है। तो देखिए एक में आप एक को ऐड करेंगे तो दो आ जाएगा। अब दूसरे पद में देखिए दो के बाद यहाँ पर तीन लिखा गया है, आप दो में एक को ऐड करेंगे तो आपको तीन मिल जाएगा। इसी तरीके से तीन में आप एक को ऐड करेंगे तो चार मिल जाएगा, यानी कि यहाँ पर यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, है ना। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, n गुणा n से एक ज्यादा n प्लस वन लिख सकते हैं। और ये बहुत ही स्वाभाविक सी बात है कि n यहाँ पर प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से है। तो हमें यहाँ पर इस श्रेणी का जो nवा पद है वो मिल गया, जो कि है n गुणा n प्लस एक। अब हमें यहाँ पर निकालना है एस एन। तो एस एन निकाला जा सकता है सिग्मा ए के, जहाँ पर k एक से लेकर के n तक है, ये हो जाएगा सिग्मा k एक से लेकर के n तक, और ए के को आप क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर n की जगह k रखिए तो ये आ जाएगा k गुणा k प्लस वन। तो ये आ जाएगा सिग्मा k स्क्वायर प्लस k, k एक से लेकर के n तक। अब यहाँ पर ये सिग्मा दोनों में बढ़ जाएगा, इस तरीके से सिग्मा के स्क्वायर के एक से लेकर के n तक प्लस सिग्मा के के एक से लेकर के n तक, और ये एस एन है। अब आप यहाँ पर इसे देखिए तो के स्क्वायर में जब आप k को एक रखेंगे तो एक स्क्वायर आएगा, फिर आप k को दो रखेंगे तो दो स्क्वायर आएगा, इन सभी को हम जोड़ देंगे तो ये है क्या, ये पहली n प्राकृत संख्याओं के वर्गों का मूल है। और इसके लिए हमारे पास एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है जो कि है n गुणा n प्लस एक गुणा दो n प्लस एक अपॉन छह, है ना, प्लस। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये है k, k की जगह पहले एक रखेंगे प्लस फिर दो रखेंगे प्लस थ्री रखेंगे और ये n तक चलेगा, यानी कि ये यहाँ पर पहली n प्राकृत संख्याओं का योग है। और इसके लिए भी हमारे पास एक डायरेक्ट फॉर्मूला है जो कि है n गुणा n प्लस एक अपॉन दो। अब यहाँ से देखिए हम n गुणा n प्लस एक को कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर बच जाएगा दो एन प्लस एक अपॉन छः प्लस एक अपॉन दो। तो यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे, छः आ जाएगा, तो दो एन प्लस एक प्लस यहाँ पर आ जाएगा तीन, ये हो जाएगा दो एन प्लस चार अपॉन छः। अब दो एन प्लस चार में से हम दो को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बच जाएगा एन प्लस दो, और इस दो से ये छह कट जाएगा तीन बार और एस एन हमें मिल जाएगा ये। अब यहाँ पर n क्यों आया, क्योंकि हमें ये नहीं पता है कि n का मान कितना होगा। हमें प्रश्न में कहा गया था कि n पदों का योगफल ज्ञात कीजिए, तो वो हम यहाँ पर कर चुके हैं। यदि n का मान हमें दिया होता तो हम n की जगह उसका वो मान रखते तो हमें उसका एक संख्या में उत्तर मिल जाता। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले उदाहरण की। ये कहता है तीन गुणा आठ प्लस छह गुणा ग्यारह प्लस नौ गुणा चौदह प्लस इसी तरीके से ये अनंत तक चलेगा। इस श्रेणी के n पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है? तीन गुणा आठ प्लस छह गुणा ग्यारह प्लस नौ गुणा चौदह। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये प्लस है, प्लस से पहले ये एक पद हो गया, प्लस के बाद ये दूसरा पद, है ना, ये तीसरा पद, और हमें यहाँ पर n पदों का योगफल चाहिए, यानी कि हम इसे nवें पद तक जोड़ेंगे। अब यहाँ पर हमें ये नहीं पता है कि nवा पद होगा क्या, तो आइए उसे निकालने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, अगर आप पहले पद को देखते हैं और पहले पद में सबसे पहले लिखा गया है तीन, अब इसी तरीके से दूसरे पद में देखिए, यहाँ पर सबसे पहले लिखा गया है छह, फिर यहाँ पर लिखा गया है नौ। अब देखिए, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तो ये क्या है, तीन के गुणज हैं। तो हम यहाँ पर इसे तीन को बोल सकते हैं कि तीन गुणा एक, फिर इस छह को हम बोल सकते हैं तीन गुणा दो, इस नौ को हम बोल सकते हैं तीन गुणा तीन। तो तीन यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है, है ना, तीन नहीं बदल रहा है। उसके बाद एक आया, फिर दो, फिर तीन, फिर चार आएगा, यानी कि ए एन में सबसे पहले हम तीन एन लिख सकते हैं, जहां पर एन प्राकृत संख्याएं हैं, पहले एक, फिर दो, फिर तीन, आप देख पा रहे होंगे। अब इसके बाद जो पहले पद की दूसरी संख्या है यानी कि आठ, वो इस तीन से पांच ज्यादा है। इसी प्रकार से दूसरे पद की संख्या ग्यारह जो है वो इस छह से पांच ज्यादा है, और यही यहाँ पर भी हो रहा है। यानी कि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि तीन एन गुणा तीन एन प्लस पांच है ना, और इसे अगर हम हल करें तो ये आ जाएगा नाइन एन स्क्वायर प्लस पंद्रह एन। तो ए एन हमें ये मिल गया, और हमें यहाँ पर निकालना है एस एन, और एस एन क्या हो जाएगा, सिग्मा ए के, जहां पर के एक से लेकर के एन तक है। इसका मतलब यही है ना कि हम A one plus A two plus A three A N तक कर रहे हैं, ए एन तक इसे जोड़ रहे हैं। तो इस बात को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आ जाएगा सिग्मा ए के की जगह क्या आएगा, तो यहाँ पर एन की जगह जब हम के रखेंगे तो हमें मिल जाएगा नौ के स्क्वायर प्लस पंद्रह के, है ना, और के का मान यहाँ पर एक से लेकर के एन तक है। तो यहाँ पर अब ये सिग्मा इन दोनों में बढ़ जाएगा। देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये दो पद हैं, तो हमें मिलेगा सिग्मा नौ के स्क्वायर के का मान एक से लेकर के एन तक है प्लस सिग्मा पंद्रह के और के का मान एक से लेकर के एन तक है। अब जो यहाँ पर अचर हैं यानी कि नौ और पंद्रह, इन्हें हम सिग्मा से बाहर लिखेंगे कुछ इस तरीके से, नौ सिग्मा के स्क्वायर के एक से लेकर के एन तक है प्लस पंद्रह सिग्मा के, जहां पर के एक से लेकर के एन तक है। तो ये है एस एन। अब यहाँ पर यदि आप इसे देखते हैं तो ये क्या है, के की जगह पहले एक रखिए तो एक स्क्वायर प्लस फिर दो रखेंगे तो दो स्क्वायर इसी तरीके से प्लस तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर प्लस एन स्क्वायर तक, यानी कि पहली एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग। तो हम कह सकते हैं कि एस एन में जो यहाँ पर पहला पद है, इसके लिए हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है। तो यहाँ पर पहले नौ लिख दीजिए और फिर यहाँ पर जो फॉर्मूला था, यानी कि n गुणा n प्लस एक गुणा दो एन प्लस एक अपॉन छह, यही था प्लस पंद्रह। अब यहाँ पर ये क्या है, जब आप k की जगह एक दो तीन रखेंगे और उन सभी को जोड़ेंगे n तक, तो वो पहली n प्राकृत संख्याओं का योग है, जिसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है n गुणा n प्लस एक अपॉन दो। तो यहाँ से देखिए ये हो जाएगा तीन तिया नौ और तीन दूनी छह। अब यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, हम n n plus one upon two n n plus one upon two को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तीन और दो एन प्लस एक प्लस पंद्रह। इसे हम हल करेंगे तो n गुणा n प्लस एक अपॉन दो, ये आ जाएगा छह एन प्लस तीन प्लस पंद्रह, ये हो जाएगा छह एन प्लस अठारह। और यहाँ से हम छह को कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा छह यहाँ पर आ गया और एन प्लस तीन, और यहाँ से देखिए इस दो से ये छह कट जाएगा तीन बार, तो फाइनली हमें यहाँ पर मिलेगा तीन एन एन प्लस एक गुणा एन प्लस तीन। तो यहाँ पर हमें एस एन ये मिल गया। चलिए अब यहाँ पर एक और प्रश्न करते हैं जो थोड़ा सा अलग तरीके का है। इसमें कहा गया है जिस श्रेणी का nवां पद एन स्क्वायर प्लस टू की पावर एन है, उसके एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको ए एन दे दिया गया है जो कि एन स्क्वायर प्लस टू की पावर एन है, और आपको क्या निकालना है, आपको यहाँ पर एस एन निकालना है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम ए वन निकालना चाहें, यानी एन की जगह हमें वन रखना है, तो ये हो जाएगा वन स्क्वायर प्लस टू की पावर वन। इसी तरीके से हम अगर ए टू निकालेंगे तो ये आ जाएगा टू स्क्वायर प्लस टू की पावर टू। इसी तरीके से ए थ्री लिखेंगे तो ये आएगा थ्री स्क्वायर प्लस टू की पावर थ्री। और इसी तरीके से जब हम ए एन लिखेंगे, हालांकि ए एन हमें यहाँ पर दिया गया है, लेकिन ध्यान से देखिए इसे लिखने का यहाँ पर एक उद्देश्य है। ए एन को लिखने पर हमें मिलेगा एन स्क्वायर प्लस टू की पावर एन। अब हमें निकालना है एस एन, यानी कि ये एन पदों का हमें योग करना है। तो यदि हम इनका योग करें तो हमें एस एन मिल जाएगा, है ना। बाएं पक्ष में आ जाएगा A one plus A two plus A N, जो कि एस एन ही है। यहाँ पर क्या आएगा वो हमें देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर इन्हें जोड़िए, तो ये हो जाएगा one square plus two square plus three square, और ये जाएगा एन स्क्वायर तक, प्लस अब आप जोड़िए इन्हें तो ये आ जाएगा टू की पावर वन प्लस टू की पावर टू प्लस टू की पावर थ्री, कहाँ तक? टू की पावर एन तक। अब देखिए, इन्हें जोड़ना हम जानते हैं किस तरीके से किया जाता है, एन गुणा एन प्लस वन गुणा two n plus one upon six. अब अगर हम बात करें इस श्रेणी की, तो देखिए इसके संगत जो अनुक्रम है वो होगा टू की पावर वन, फिर टू की पावर टू, फिर टू की पावर थ्री, फिर टू की पावर फोर, कहाँ तक? टू की पावर एन तक। ध्यान से देखिए, ये एक जीपी है यानी कि गुणोत्तर श्रेणी है। देखिए, अगर आप यहाँ पर दूसरे पद व पहले पद का अनुपात लेते हैं तो आपको टू मिलेगा। वहीं अगर आप तीसरे पद और दूसरे पद का अनुपात लेते हैं तो भी टू मिलेगा। ऐसे ही आप चौथे पद और तीसरे पद का भी अनुपात ले सकते हैं, आपको टू ही मिलेगा। इसका मतलब है यहाँ पर सार्व अनुपात है टू और पहला पद हमें दिख रहा है टू की पावर वन यानी कि टू ही है। तो यहाँ पर एस एन क्या आ जाएगा? आपको याद होगा फॉर्मूला होता था ए गुणा आर की power n minus one upon r minus one. यहाँ पर मैंने ये इस तरीके से इसलिए लिखा क्योंकि जो यहाँ पर आर है ये वन से बड़ा है। अब यहाँ पर हम ए का और आर का मान रख देंगे तो ए की जगह आ जाएगा टू, यहाँ पर आएगा टू की power n minus one upon two minus one यानी कि वन। तो हमें ये मिल जाएगा यानी कि प्लस टू, टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एस एन ये मिला, क्योंकि इसमें से हम कुछ कॉमन नहीं ले सकते हैं तो ये आगे अब हल नहीं हो सकता है। तो यही हमारा आंसर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको काफी सहायता मिलेगी।